जंगल वरक्षियों से भरी एक ऐसी जगह है जिसमें कोई चल के जा भी ना सके यहां पर हम 200 स्क्वेर मीटर में एक ऐसा प्रयोग कर रहे हैं जिसका इस साल नाम दिया गया है गुरू नानक सेक्रेट फॉरेस्ट गुरू नानक पवित्तर जंगल लुध्याना के मत्यवाड़ा जोन में आज हम गुरू नानक सेक्रेट फॉरेस्ट लगा रहे हैं अई हम दिखाते हैं हमारे पास एक मांट बिलकुल तयार है जो करीब 80 स्क्वेर मीटर का है इसमें 550 डिवाइड बाई टू सो के अराउंड 280 ट्री इसमें लग जाएंगे हमारे घरों में हम लॉन लगाते हैं बगेचे लगाते हैं बैकक्यार्ड होताय कई बार खाली पड़ा रहताया इन सब छोटी चोटी जगाओं पर भी एक ऐसा जंगल लगाया जा सकता है जिसे न पानी देनी की जुरूरत पड़े और जंगल में उगने बाली तमाम अच्छी सांस भी जोड सकें, अब तक 3-3 महीनों में 18 फोरेस्ट लग चुके हैं, कई सारे ऐसे घर हैं जिसमें हमने 100 पेड़ों का जंगल लगाया है, 50 पेड़ों का जंगल लगाया है, और बहुत चोटी से जगाए, चोटे चोटे फोरेस्ट लगाने से ये होगा, कि हर प्रोटी ऑफ वाटर और प्रोटी ऑफ स्वाइल जरूर बनेगा, सबसे बड़ा इंपक्ट यह है कि आपकी आबो हवा अच्छी हो जाती है, व्वे सुबह आप चड़ियों की चैचाहाट से उठो, जब आप अपने घर में बैठे हो तो आपको एक जंगल के जैसी ताजी शुद्ध हवा में सांस लेने का मौका मिले, आपका जो ग्राउंड वाटर है, जो बोर्वेल है, गर्मियों में सूख जाता है, पानी नीचे चला जाता है, वो होना बंद हो जाए, और यह जो धूप हमें लगती है गर्मियों में, फिर हम इसी चला के अपने घरों को अपने होने लगे, तो यह सारे फायदे आपको एक छोटा सा जंगल लगाने से मिलने लगेंगे, इस तरह का डिस्कनेक्ट आ गया है, जब से हमारी अर्बनिजेशन हुई है, इस डिस्कनेक्ट के कारण हम जो भी बिमारियां भुगत रहे हैं, जो एर प्लूशन और वाट करते की रूप से उकते चले आएं, यह छे से आठ महीने में हमारे आई लेवल तक आजाएगा, मतलब आप इसके आरपार नहीं देख पाऊगे, आठ से आठ दस महीने बाद, तो दो से धाई साल में हम कह सकते हैं कि यह जंगल पूरी तरीके से से सेल्फ सस्टेनिंग मेंट पूरी हो जाएगा, दस साल में उकते उकते इतना बड़ा दिखने लगेगा कि जैसे कि सौ साल को राना जंगल, और उस स्टेज पे हम यह भी कह सकते हैं, अगर यह थोड़े बड़े एरिया में लगाओ, यह बारिश के बाद लोग को भी अपनी तरफ आकर्षित कर सकता है तो यहाँ पर बारिश भी बढ़ा सकता है, जंगल एक ऐसी अस्थान है जिसका साइज नहीं होता, पहले हम समझते ही जंगल बड़े होते थे क्योंकि छोटे होते ही नहीं थे